Hello students, Jai Hind, welcome back to my channel. देखिए बच्चे, जैसा मैंने आपसे बोला था कि मैं अब जो है ना इंपॉर्टेंट डायग्राम्स, साइंस के इंपॉर्टेंट diagram जो है वो सारे मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ और नोट्स भी प्रोवाइड कर दूँगा, डायग्राम्स का एक्सप्लेनेशन भी हो जाएगा बेटा आपका। ओके, अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है बेटा कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। ओके, देखिए बेटा अब इस वीडियो में हम बात करते हैं बेटा life process चैप्टर का। आ, सबसे पहला इंपॉर्टेंट diagram जो वो है stomata है बेटा। ठीक है, अब stomata होता है क्या है बेसिक, देखो बेटा, tiny pores present on the surface of leaves is called stomata. Means actual में क्या होता है बेटा, stomata कुछ नहीं है, आपके जो लीव्स होते हैं ना बेटा, लीव्स के सरफेस पे छोटे छोटे जो पोर्स होते हैं, छोटे छोटे जो होल होते हैं, है ना, जिनको हम कहते हैं छोटे छोटे पोर्स में छोटे छोटे जो छेद टाइप के होते हैं, ठीक है, आप जो उसको ऐसे तो देख नहीं सकते हैं, मैग्नी, मैग्निफिकेशन जो होता है ना, मैग्नीफाइंग करके उसको देख सकते हैं, यानी कि माइक्रोस्कोप में आप देख सकते हो उसको, उन पोर्स को। ओके, तो इस तरीके से होते हैं बेटा आपका जो stomatal pores होते हैं, ये जो पार्ट्स पोर्शन दिख रहा है बेटा, ये स्टोमेटल पोर आपका, ये है स्टोमेटल पोर। और ये जो आपको दिख रहे हैं राजमा के बीज जैसे, ये बेसिकली क्या है, guard cells जिनको प्रोटेक्ट करते हैं। ओके, अब देखो बड़ा बात, अब बात है बेटा functions क्या होते हैं stomata के। अगर stomata जो प्रेजेंट है हमारे लीव्स में, इनका काम क्या होता है। देखो पहली बात बेटा, they helps in the exchange of gases like oxygen, carbon dioxide gas. ठीक है बेटा, ये क्या करते हैं, एक तरीके से गैसेस को एक्सचेंज करने में हेल्प करते हैं। कैसे, देखो आपको पता है मोस्टली जो प्लांट्स आपके हैं वो ऑक्सीजन गैस को प्रोवाइड करते हैं, है ना, और सी ओ टू गैस को एब्जॉर्ब करते हैं। During the process of photosynthesis ये क्या करते हैं, क्या करते हैं, एक्सचेंज करते हैं गैसेस को। ओके, दूसरी बात, loses large amount of water vapours during transpiration. आपके पास लार्ज अमाउंट में जो वाटर्स होता है ना आपका, आपको पता है, अ, समर्स के टाइम पे अगर आप कंटिन्यूसली जो है किसी छोटे प्लांट को अगर आप धूप में रखेंगे तो कुछ टाइम के बाद वो जो है ना बच्चा, अ, सिकुड़ जाता है, मतलब एक तरीके से उसके जो वाटर होता है वो रिमूव हो जाता है थ्रू दिस पोर्स। ओके, और उसको कहते हैं हम ट्रांसपीरेशन। ट्रांसपीरेशन इज बेसिकली कुछ नहीं होता बेटा, इवोपरेशन होता है वाटर का from the surface of leaves. ठीक है, लीव्स के सरफेस से क्या होता है बेटा, basically evaporation of water from the surface of leaves. Okay बच्चा, समझ में आ गई बात। ठीक है, तो इसी तरीके से बेटा जो वाटर होता है ना वो रूट्स के थ्रू, रूट से अपवर्ड डायरेक्शंस में मूव करता है। ओके, अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है बाय द प्रोसेस ऑफ ट्रांसपिरेशन। ठीक है, और कौन से टिश्यूज हेल्प करता है आपको पता है, जाइलम टिश्यूज हेल्प करते हैं, उसके बारे में आप बाद में पढ़ेंगे। ओके, तो आई थिंक इतनी बात समझ में आ गई बेटा आपको। ओके, अब बेटा एक वर्ड आपका आता है guard cells. Guard cells आपको पता है, ये मैंने आपको बताया था। guard cells बेसिकली क्या करते हैं, ये जो पोर्स है ना बेटा, इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग में हेल्प करते हैं, यानी कि इसके पोर्स को क्या करते हैं एक तरीके से जो stomatal pores है ना बेटा, इनको प्रोटेक्ट करता है एक तरीके से। देखो the opening and the closing of stomata is the function of guard cell. Guard cell basically क्या करता है, हेल्प करता है stomatal pores को ओपन करने में और क्लोज करने में, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे बेटा जब swell up when water flows into them causing stomatal pores to open. अब बेटा होता है क्या, जब वाटर का अमाउंट ज़्यादा होता है, ठीक है, तो क्या होता है, स्टोमेटल जो हमारे ये होते हैं guard cells क्या करते हैं, एक तरीके से ये स्वेलअप हो जाते हैं। स्वेलअप मतलब एक तरीके से फूल जाते हैं, ओके, जिसकी वजह से जो हमारे ये जो पार्ट है stomatal pores ये ओपन हो जाते हैं, ओके। और गार्ड सेल जब श्रिंक हो जाता है, श्रिंक मतलब सिकुड़ जाता है, तो ऑब्वियसली बात उस टाइम पे हमारे जो पोर्स होते हैं stomatal pores they get closed, ठीक है, वो अब क्लोज हो जाते हैं, ओके। तो बेटा ये था stomata के बारे में, आज मैं आपको समझ में आ गया होगा। अगर इस, अगर आपको बेटा इसके बावजूद भी कोई डाउट होता है, कोई क्वेरी होती है, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएँ, ओके बेटा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट diagram के साथ। Life process के ही हम पहले diagram डिस्कस करेंगे, ओके, ठीक है बच्चे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and Jai Hind बच्चे।